दोस्तों, Mi Band 4 अगर आप भी फिलाल इंडिया में हैं और इंडिया में Mi Band 4 लांच नहीं किया गया है और आप इसे पर्चेश करना चाहते हैं तो आज के इस टूडब मैं आपको बदाने वाला हूँ की कैसे आप Mi Band 4 को पर्चेश कर सकते हैं और वो भी काफी कम पर्चेश में जी हां दोस्तों आपको सेम वही पर्चेश में यह आपको पड़ जाएगा जब इसे इंडिया में लांच कर जाएगा करीबन 2000 रुपे के आसपास इसे लांच कर जाएगा तो मैं आपको बदाने वाला हूँ की कैसे इसे आप फिलाल पर्चेश कर सकते हैं साथ में इसके अन्बॉक्सिंग भी हम करने वाले हैं इसके सबी फीचर्स आपको बदाने वाले हैं तो सबसे पहले हम यहाँ पर बात कर लेते हैं कि आपको मी बैंट फॉर फिलाल कैसे पर्चेश करना हैं मैंने आपको दो लिंक डिस्क्रिप्सिंग में दिये एक यहाँ पर इंटरनेशन वर्जन है सेकिंड यहाँ पर चाइनीज वर्जन है आप जो मर्जी चाहें वो पर्चेश कर सकते हैं वैसे जो चाइनीज वर्जन है वो ही मैंने यहाँ पर पर्चेश किया इसमें आपको इंग्लिस लेंग्विज का सपोर्ट मिल जाता है और सेम वही फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं तो इसकी जो कीमत है तो वो काफी कम है और मैंने जो दोनों लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में दिये उनके साथ मैंने आपको कूपन कोड भी प्रोवाइड किया जहां पर आपको करीब न 2200 से 2300 रुपए का आफ मिल जाएगा यानि कि सबसे पहले जो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन दिये गए है आपको अप्लाई कर देना है तो वहां पर आपको करीबन 2200 रुपए का आफ मिल जाएगा और आपको जो मी बैंट 4 है दोस्तों वह करीबन 2200 रुपए के आसपास ही मिल जाएगा तो इस तरह से आप लोग फिलाल मी बैंट 4 को इंडिया में पर्चेस कर सकते हैं तो चलिए आप यहां पर अन्बॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि क्या कुछ फिचर्स आपको मी बैंट 4 में देखने को मिलते हैं तो दोस्तों यह है बॉक्स यहां पर मी बैंट 4 का सामने की तरफ यहां पर जो है 4 लिखा हुआ है बाकिस जो सारे specifications हैं दोस्तों वो यहां पर Chinese language में mention किये हुए मैंने आपको पहले ही बताया था कि मैंने जो यहां पर purchase किया है वो Chinese language वाला purchase किया है तो यहां पर मैं आपको कुछ भी नहीं बता सकता कि box पर क्या कुछ लिखा हुआ है तो चलिए फटा फट से इस box को unbox करते हैं और उसके बास जो आपका Mi Band 4 है और इसके साथ में क्या कुछ accessories आपको मिलती हैं वो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ तो सबसे पहले यहां पर आपको Mi Band 4 ही देखने को मिल जाएगा और मेरे पास जो variant है दोस्तों वो black color वाला variant है आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरह का यह आपको यहां पर देखने को मिलेगा और यह जो यहां पर आपको display मिलता है दोस्तों वो 0.95 इंच का एक AMOLED display मिलता है इस पार आपको जो है color display देखने को मिलेगा पहले जो me band आते थे वो यहां पर color display के साथ में नहीं आते थे लेकिन इस पार आपको AMOLED color display देखने को मिलेगा और पीछे की तरफ से जो आपका band है दोस्तों वो कुछ इस तरह से जो है देखने को मिलता है sensor और मी का logo यहां पर आपको देखने को मिल जाता है charging के लिए pin यहां पर आपको मिल जाती है और जो strap है दोस्तों वो आप लोग देख सकते हैं plastic का strap यहां पर आपको देखने को मिलेगा और देखने में काफी अच्छा है quality काफी अच्छी है तो किसी तरह का कोई भी यहां पर आपको दिक्कत नहीं आने वाला step में और पीछे की तरफ से आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरह से दिखेगा charging करने के लिए यानि कि आपको जो अपना जो mi band 4 है उसे charge करने के लिए यहां से अलग करना होगा उसके बाद जो charging जो यहां पर डॉक आपको दिया गाया उसमें इसे इंसार्ट करना होगा यह डॉक आपको प्रोवाइड किया गाया और आप यूएसपी केवल का यूज कर सकते हैं और करीबन जो है यहां पर दो गंटे में फुल चार्ज हो जाता है और 20 दिन का आपको बैटरी बैक अप मिल जाता है और जो बैटरी बैक अप है तो वो काफी जवरदस्त है यह बिल्कुल भी चार्ज नहीं था जब मैंने इसे ओपन किया तो मैंने करीबन इसे 5 मिनट के आसपा चार्ज किया तो चलिए box से और content भी आपको मैं दिखा देता हूँ कि box से अंदर और क्या कुछ आपको provide के गया तो उसके बाद आपको user manual यहाँ पर देखने को मिलेगा पूरा का पूरा Chinese language में है इसे आप side में रख सकते हैं तो इससे आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है तो मैं यहाँ पर आपको बदा देता हूँ कि मैंने पहले ही आपको बदाया कि यहाँ पर यह चार्ज नहीं था बिल्कुल भी तो मुझे यह चार्ज करना पड़ा और उसके बाद जो है second day मैं जो है वीडियो यहाँ पर बना पाया उसके बाद heart rate फिर आपका workout वाला फीचर यहाँ पर आपको मिलता है weather पर आप क्लिक करेंगो तो आपका जो weather है वो आपकी place वाला यहाँ पर दिखाया जाएगा तो यह जो है आपका जो data है वो sync कर लेता है mobile से तो कुछ इस तरह से आप weather भी देख सकते हैं और उसके बाद जो next feature यहाँ पर आपको मिलता है notification वाला मिलता है तो आप अपनी smartphone के notification यहाँ पर access कर सकते है SMS के callings के साथ में आप जो है यहाँ पर जो app के notification है दोस्तों वो भी access कर सकते है facebook, whatsapp तो यह सारे notifications आप access कर सकते है me band 4 पर और उसके बाद यहाँ पर आपको more वाला feature मिलता है जिसमें आपको dnd, alarm, music और stop वाला feature मिलता है timer यहाँ पर आपको मिल जाता है और fine device उसके बाद silent आप इसे कर सकते हैं और alipi का feature मिलता है me band जो display वो वाला feature आपको मिलता है तो डिस्पले की brightness आप यहाँ पर set कर सकते हैं फिलाल जो brightness है वो यहाँ पर 3 पर है और आप जो है maximum brightness कर सकते हैं तो maximum brightness है वो भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूं तो काफी ज़दा brightness आपको देखने को मिलेगी तो फिलाल मैं इसे कम कर लेता हूं क्योंकि फिर सायद आपको जो screen है तो यहाँ पर आपको मिलते हैं और factory reset वाला option मिल जाता है about वाला section यहाँ पर आपको मिल जाता है लेकिन अगर आप me fit वाला app जो है download करते हैं तो यहाँ पर आपको बहुत सारे features और बहुत सारी home screen देखने को मिल जाएंगी तो आप सारा data यहाँ पर देख सकते हैं फिलाल आप जो मेरा workout है वो यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने 19 calorie यहाँ पर burn किया और जो step मैंने cover किया यहाँ पर कमाल के features मिलते हैं आपको me band 4 में साथ में अगर आप प्रोफाइल के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर फिर आप जो अपनी जो home screen है उसे चेंज कर पाएंगे साथ में notification वगएरा के लिए भी आप सैटिंग कर सकते हैं तो सबसे पहले आपको देखने को मिल जाते है तो यहाँ पर आपको काफी जादा home screen देखने को मिल जाएंगी और बहुत ही कमाल की जो home screen है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी तो आप जो भी यहाँ पर home screen सैट करना चाहते हैं तो बस आपको उस पर click करना है और जैसे मैं यहाँ पर देखे आपको नीचे से एक जो जाएगा और उसके बाद जो sinking है दोस्तों वो यहाँ पर start हो जाएगी और आपका जो me band 4 है वो आपको एक नई home screen के साथ में देखने को मिलेगा तो देखे यहाँ पर देखे यहाँ पर सिंकिंग फ्लास start हो चुकी है और इसमें कुछ time लगता है तो यह आपकी फाइल क लग रही है तो आप अपने हिसाब से जितने बर्जे यहाँ पर home screen चेंज कर सकते हैं रोजाना आप नई home screen यहाँ पर लगा सकते हैं और आपको me band 4 फिल बिलकुल एक तम नया सा यहाँ पर देखने को मिलेगा देखे मैंने यहाँ पर देखे आपको दो तीन home screen दिखा तो कुछ इस तरह से आप home screen चेंज कर सकते हैं साथ में यहाँ पर unlock screen वाला feature मिलता कि आप अपने smartphone को भी unlock कर सकते हैं me band 4 की सायता से उसके बाद incoming call के जो notification है वो यहाँ पर आप पा सकते है SMS के notification पा सकते है alarm set कर सकते है app alert जो मैंने आपको बदा आया था कि आप Facebook, WhatsApp इन सभी के notification भी पास सकते हैं और उसके बाद में बहुत सारे features यहाँ पर आपको नीचे की तरफ देखने को मिल जाएंगे तो यह सारे features आप यूज कर सकते हैं me band 4 में night mode भी आपको मिल जाता है तो दोस्तों मैंने आपको पहले ही बताया कि अगर आप इसे purchase करना चाहते तो इंडिया म आपको केवल करीवन 2100 या 2200 रुपए के आसपास ही पढ़ जाएगा तो दोस्तों मी band 4 में आपको सारे features देखने को मिल जाते हैं Bluetooth 5.4 मिल जाता है heart rate monitor मिल जाता है sleep monitor मिल जाता है call alert यहाँ पर आपको मिल जाएगे notification यहाँ पर आपको मिल जाएगा तो बहुत ही कमाल का लिएक मिल जाता है तो आपको मिल जाता है जाता है एाता है खित सुर्वाध उत्क